Question number 6, a person invests 10,000 rupees for 2 years. तो एक पर्सन इन्वेस्ट करता है, मतलब कि किसी कंपनी में या कहीं पर पैसा वो लगाता है 10,000 रुपीज़ फॉर 2 इयर्स, 2 साल के लिए। और जब ये लगाता है 2 साल के लिए तो Compound Interest पर लगा रहा है, ठीक है, Compound Interest पर। और कह रहा है कि at the end of 1 year, तो कह रहा है कि एक साल बाद जो सम है, सम मतलब कि प्रिंसिपल, मतलब कि 10,000 रुपीज़, 10,000 रुपीज़ ही यहाँ पर सम है या प्रिंसिपल है, यह अमाउंट हो जाता है, मतलब कि बढ़ जाता है, ये 10,000 रुपीज़ बढ़ करके 1 ईयर के एंड में हो जाता है 11,200। तो Calculate करना है the rate of interest, rate of interest क्या होगा, और बताना है कि, अ, second year के एंड में कितना अमाउंट हो जाएगा। तो बहुत सिंपल है, हम क्या करेंगे, पहले जो यहाँ पर दिया हुआ है 11,200, यह अमाउंट है 1 ईयर के एंड में, तो हम पहले rate of interest को आर मान लेंगे, आर परसेंट, उसके बाद हम निकालेंगे 1 ईयर का अमाउंट, और उसके बाद इसको इक्वेट कर देंगे तो आर की वैल्यू निकल सकती है क्योंकि इक्वेशन बन जाएगा। तो let us do that. सबसे पहले हम सपोज कर लेंगे rate of interest R percent, okay. अब यहाँ पर हम देखेंगे कि प्रिंसिपल क्या है, तो 10,000 रुपीज़ है, तो वो लिख लेंगे। तो principal for the first year will be 10,000 rupees. अब यहाँ पर प्रिंसिपल मिल चुका है और रेट भी हमें आर परसेंट हमने माना है, तो हम यहाँ पर निकाल सकते हैं इंटरेस्ट। तो इंटरेस्ट ऑफ 1 ईयर कितना होगा, P R T upon 100 formula लगाएंगे और फाइंड कर लेंगे, पी आर टी अपान 100। तो पी आपका है 10,000, रेट आपका आर परसेंट इंटू टी जो है 1 ईयर होल अपान 100। यहाँ पे जीरो जीरो कैंसिल हो गए, मिल गया 100 आर, मतलब कि हमें आ गया यहाँ पर 100 आर, ये आर मल्टीप्लाइड है 100 में, ठीक है। तो इंटरेस्ट मिल गया 1 ईयर का। अब इस इंटरेस्ट को यदि प्रिंसिपल में ऐड कर देंगे, मतलब कि 10,000 में ऐड कर देंगे इस, इस, अ, इंटरेस्ट को, तो मिल जाएगा 1 ईयर का अमाउंट। तो अमाउंट आफ्टर 1 ईयर हो जाएगा 10,000 प्लस यहाँ हो जाएगा 100 आर ऐड कर देंगे इंटरेस्ट। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये जो अमाउंट निकला है हमें 1 ईयर के एंड में, यही दिया हुआ है यहाँ पर देखिए 11,200, तो यही यहाँ पर वैल्यू दी हुई है। इसका मतलब कि 11,200 at the end of 1 year यही सम है, तो हम इन दोनों को इक्वेट कर सकते हैं, मतलब 10,000 plus 100 R is equal to 11,200, क्योंकि दोनों सेम है, तो इक्वेशन बन जाएगा, फिर हमें आर की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो लेट अस डू दैट। तो हमारा इक्वेशन बन जाएगा 10,000 plus 100 R means this much is equal to 11,200। अब यहाँ पर 10,000 माइनस कर लेंगे तो मिल जाएगा हमें, it implies 100 R is equal to 11,200 minus 10,000, तो 11,200 में से टेन थाउजेंड माइनस करेंगे तो मिलेगा 1,200 और यहाँ से हमें मिल जाएगा hundred R is equal to this much and R is equal to मिल जाएगा 1200 होल अपान 100। ये जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, मिल जाएगा हमें 12%। तो हमारा rate of interest क्या है, 12%। This is your first answer. अब हमें क्या करना है कि the amount at the end of second year find करना है। तो अब हमें rate of interest मिल ही गया है, तो अब हम फाइंड कर सकते हैं second year का इंटरेस्ट। तो पहले निकाल लेते हैं प्रिंसिपल क्या होगा। तो principal for the second year, ठीक है, principal for the second year इतना ही होगा 11,200, क्योंकि जो अमाउंट होता है वन ईयर के एंड में उसी को प्रिंसिपल ले लेते हैं। तो ये हमारा second year का प्रिंसिपल आ गया। अब हम rate of interest तो पता है 12%, इंटरेस्ट निकाल सकते हैं। तो interest for the second year ये हो जाएगा P into R into T upon hundred, और प्रिंसिपल लेंगे हम 11,200 into twelve percent upon hundred हो जाएगा, ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो मिल जाएगा 1,344 रुपीज़। ओके, अब ये जो मिला हमें इंटरेस्ट, इसको यदि ऐड कर देंगे प्रिंसिपल में तो second year के एंड में जितना भी अमाउंट होगा वो निकल सकता है और वही हमारा हमारा सेकेंड आंसर होगा। एज ए सेकेंड आंसर, तो amount after two years will be principal जितना था 11,200, इसमें ऐड कर देंगे जो इंटरेस्ट आया है, मतलब कि 1,344। तो ये हो जाएगा 4 4, ये हो जाएगा 5 और ये हो जाएगा 2 1, तो 12,500 rupees. This will, this will be your second answer. Okay, question number 7, Mr Lalit invested 5,000 rupees at a certain rate of interest compounded annually for 2 years. At the end of first year it amounts to 5,325. Calculate the rate of interest, the amount at the end of second year to the nearest rupee. मतलब ये कर रहा है कि Mr Lalit ने 5,000 रुपीज़ इन्वेस्ट किया किसी rate of interest पर और compounded annually था, ठीक है, फॉर 2 इयर्स। अब कह रहा है कि at the end of first year, 1 year के एंड में 5,325 रुपीज़ उनको अमाउंट मिलता है, मतलब कि इंटरेस्ट को ऐड करने के बाद, मतलब इंटरेस्ट निकालेंगे 5,000 का वन ईयर का, वन ईयर का, और जो भी इंटरेस्ट आएगा यदि 5,000 में ऐड करेंगे तो मिल जाएगा 5,325। मतलब इंटरेस्ट यहाँ पर साफ दिख रहा है 325 क्या है, इंटरेस्ट है। Calculate करना है कि rate of interest कितना होगा। तो ठीक ये क्वेश्चन एग्जैक्टली सेम है क्वेश्चन नंबर 6 की तरह। तो चलिए सॉल्व करते हैं। Rate of interest हमने आर परसेंट मान लिया, अब हमें करना क्या है, हमें निकालना है amount at the end of 1 year, हमें ये फाइंड करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम प्रिंसिपल लिखेंगे, फिर इंटरेस्ट निकालेंगे, उसके बाद अमाउंट निकाल लेंगे। तो principal for the first year हो जाएगा 5,000 रुपीज़, तो इंटरेस्ट फॉर वन ईयर हम यहाँ Calculate कर लेंगे, तो five thousand into rate of interest R माने हैं हम, इंटू वन ईयर का निकाल रहे हैं अपान हंड्रेड, तो जीरो जीरो कैंसिल हो गया, यहाँ पर मिल गया हमें फिफ्टी आर। ओके, तो फिफ्टी में आर मल्टीप्लाइड है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, इस फिफ्टी आर को ऐड कर देना है प्रिंसिपल में, तभी तो निकलेगा amount for the first year. Amount after one year आपका हो जाएगा five thousand plus fifty R, और ये जो अमाउंट निकला ये एग्जैक्टली इक्वल है five thousand three hundred twenty five के, है कि नहीं? यही तो दिया है आपका at the end of first year amount. तो दोनों को इक्वेट कर देंगे, तो लिख देंगे यहाँ पर since five thousand plus fifty R is equal to five thousand three hundred twenty five. तो यहाँ पर ये बन गया इक्वेशन, और इस इक्वेशन से हम सॉल्व कर लेंगे, आर की वैल्यू निकाल लेंगे। तो यहाँ से आ जाएगा fifty R, fifty R is equal to three thousand twenty five, sorry sorry three hundred twenty five, क्योंकि माइनस हो जाएगा फाइव थाउजेंड यहाँ पर। तो अब यहाँ पर आर की वैल्यू हम निकाल सकते हैं, तो ये हो जाएगा three hundred twenty five upon fifty, तो ये हो जाएगा फाइव वन जा फाइव टेन एंड फाइव सिक्स जा थर्टी फाइव, फाइव जा थर्टी एंड फाइव, मतलब आ जाएगा यहाँ पर सिक्स पॉइंट फाइव। तो rate of interest आ गया सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट। अब हम second year का निकाल लेंगे इंटरेस्ट और उसमें अमाउंट में अमाउंट फाइंड कर सकते हैं आप। तो मैं यहाँ पर शॉर्टकट में लिख देता हूँ पी टू। पी टू मतलब कि principal for the second year. तो principal for the second year कितना होगा, ये जो यहाँ पर हमने लिखा है यही होगा, मतलब five thousand three hundred twenty five. अब निकाल लेंगे interest for the second year मतलब आई टू, और आई टू निकालेंगे तो हो जाएगा हमारा five thousand three hundred twenty five multiplied by rate of interest मतलब कि six point five into year one है, second year है तो वन ही ईयर है वो भी, अपान हंड्रेड। सॉल्व करते हैं, मल्टीप्लाई करने में मिलेगा हमें thirty four thousand six hundred twelve point five whole upon hundred. तो हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो डेसिमल टू प्लस लेफ्ट में जाएगा, मतलब मिल जाएगा हमें वैल्यू फाइनली। तो ये हमारा इंटरेस्ट आ जाएगा three hundred forty six point one two five. अब इसको यदि हम प्रिंसिपल में ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा amount at the end of second year, और वही हमें फाइंड करना है, मतलब ये ए टू फाइंड करना है। तो ए टू बराबर कितना हो जाएगा, पी टू मतलब principal for the second year plus I two मतलब इंटरेस्ट फॉर द, तो ये हो जाएगा अमाउंट आफ्टर टू ईयर्स। तो पी टू आपका है five thousand three hundred twenty five plus three hundred forty six point one two five. देखिए five thousand six hundred seventy one point one two five आया है, और हमें पूछा है कि नियरेस्ट हमें फाइंड करना है end of second year to the nearest rupee. तो नियरेस्ट rupee मतलब होता है कि इसको डेसिमल को हमें पूरी तरह से कैंसिल आउट करना है। तो यहाँ पर नियरेस्ट rupee जानते हैं क्या होगा, मतलब पॉइंट के आगे है वन टू फाइव, तो वन है तो वन को राउंड ऑफ करेंगे तो ये लेस देन फाइव है, तो इसको पूरी तरह से हटा सकते हैं, मतलब ये अप्रोक्सीमेटली आ जाएगा five thousand six hundred seventy one rupees to the nearest rupee. यही आपका आंसर होगा amount at the end of second year. Question number eight, ध्यान दीजिएगा। A man invests five thousand rupees for three years at a certain rate of interest compounded annually. At the end of one year it amounts to five thousand six hundred. Calculate the rate of interest per annum, the interest accrued in the second year and the amount at the end of third year. ये जो क्वेश्चन एट है एग्जैक्टली क्वेश्चन नंबर सिक्स और क्वेश्चन नंबर सेवन जो हमने अभी अभी सॉल्व किया प्रीवियसली इसी वीडियो में, ठीक वैसे ही क्वेश्चन एट भी है। तो इसको हम लिख के सॉल्व नहीं करेंगे, बस आपको यहाँ पर हम सॉल्व करके समझा देंगे कैसे हो रहा है। ओके, और लिखने वाला काम आप करिएगा। एकदम सेम है क्वेश्चन नंबर सिक्स और सेवन जैसा जैसे है वैसे ही है। तो देखिए क्या कर रहा है, मतलब कि यह प्रिंसिपल है, तो फाइव थाउजेंड रुपीज़ उसके पास क्या है, पी वन। अब ये जो फाइव थाउजेंड रुपीज़ है, कह रहा है कि at the end of one year, एक साल बीतने के बाद यही फाइव थाउजेंड हो जा रहा है फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। तो इसका मतलब कि ए वन दिया हुआ है, मतलब amount at the end of one year आपका है फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़। ठीक है, फाइंड कर रहा है कि फाइंड करिए rate of interest. तो ये बताइए, यदि हमें ए वन हम निकाल लें यहाँ पर, मान लीजिए कि rate of interest है आर परसेंट, ठीक है, तो सबसे पहले आप क्या करिए, प्रिंसिपल आपको पता है पी वन इतना है, तो आप इंटरेस्ट निकाल सकते हैं फॉर वन ईयर, तो मतलब I one निकाल लेंगे। I one मतलब क्या होता है, इंटरेस्ट फॉर वन ईयर। तो यदि इंटरेस्ट फॉर वन ईयर निकालें तो हम करेंगे पी वन इंटू are, जो भी रेट रहेगा अपान ये टाइम जो लगेगा अपान हंड्रेड, तो ये हमारा इंटरेस्ट निकल जाएगा। देखते हैं क्या निकलता है। तो फाइव थाउजेंड में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, रेट मतलब कि पता नहीं है तो आर रखिए, into time is one upon hundred, देखो जीरो जीरो कैंसिल हो गया, मिल गया हमें फिफ्टी are. जो फिफ्टी are आया, मतलब देखिए आर जो है फिफ्टी में मल्टीप्लाइड है, ओके, तो ये इंटरेस्ट है। यदि इस इंटरेस्ट को हम ऐड कर दें पी वन में तो हमारा अमाउंट निकल जाएगा, और अमाउंट हमारा दिया हुआ है ए वन। इसका मतलब since we know that A one is equal to P one, माने principal for first year plus I one, I one means interest for first year.
तो ऐसा हम जानते हैं, ऐसा होता है। तो यही इसी इक्वेशन में हम पुट कर देंगे सारे वैल्यूज़ और सॉल्व कर लेंगे तो मिल जाएगा आर की वैल्यू। कैसे? ए वन आपका है कितना, five thousand six hundred, P one आपका हमने Calculate किया, ये फाइव थाउजेंड तो पहले से दिया था, सॉरी Calculate नहीं किया हमने, ये ऑलरेडी दिया हुआ है। I one हमने Calculate किया फिफ्टी आर, लिख देंगे फिफ्टी आर, ये बन गया हमारा इक्वेशन। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे और आर की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। तो फाइव थाउजेंड को लेफ्ट हैंड में ले जाएंगे तो सिक्स हंड्रेड बचेगा माइनस होने पर, मतलब कि इसको लिखा जा सकता है इस इक्वेशन को fifty R is equal to six hundred, है कि नहीं। और यहाँ से हम आर निकाल सकते हैं सिक्स हंड्रेड अपान फिफ्टी, तो ये फाइव फाइव कैंसिल हो गया और फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, मतलब कि ट्वेल्व परसेंट। तो यहाँ पर आर आ गया आपका ट्वेल्व परसेंट। अब यदि आर निकल गया तब हम आसानी से पी टू करेंगे और पी थ्री निकालेंगे, फिर हम आसानी से सॉल्व कर लेंगे interest accrued in the second year. देखिए second year में कितना इंटरेस्ट आया हमें ये भी निकालना है। तो यहाँ तक यदि आप नोट कर लिए हैं तो मैं इसको इरेज करना चाहूँगा क्योंकि हम लोग सॉल्व करेंगे यहीं पर। तो हम इसको याद रखते हैं कि कितना आया है, twelve percent rate of interest आ गया। तो फर्स्ट वाला सॉल्व कर चुके हैं, हमें निकालना है interest accrued in the second year. Second year में कितना इंटरेस्ट आया, तो हमें स्टार्ट करना पड़ेगा पी टू से। पी टू मतलब कि principal in the second year. Second year में प्रिंसिपल क्या लेंगे, देखिए प्रिंसिपल second year में वही लेंगे जो अमाउंट होगा first year में। अमाउंट कितना था फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, वो तो आपके क्वेश्चन में ही दिया हुआ है, at the end of one year it amounts to five thousand six hundred. तो इसी को हम पी टू ले लेंगे। Second year में जो प्रिंसिपल होता है वो यही होगा। अब यहाँ से rate of interest पता ही है कि ट्वेल्व परसेंट आया था हमारा, और टाइम जो है वन ईयर है, तो हम निकालेंगे इंटरेस्ट, ये निकाल रहे हैं देखिए interest accrued in the second year मतलब आई टू, आई टू हो जाएगा पी मतलब कि five thousand six hundred into rate twelve percent into time one year upon hundred. ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया, ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर लीजिए, six hundred seventy two rupees इतना आया interest for the second year. तो ये आपका आंसर सेकेंड हो गया, ठीक है। अब हमें निकालना है third, the amount at the end of third year, मतलब कि थर्ड ईयर के एंड में कितना अमाउंट होगा। तो हमें I three भी निकालना पड़ेगा और प्रिंसिपल में ऐड करना पड़ेगा। कहने का मतलब ये, तो सबसे पहले तो यहाँ से हम आई टू निकाले हैं तो हमें ए टू निकाल लेना चाहिए, मतलब अमाउंट कितना होगा at the end of second year. और यही ए टू तो वर्क करेगा थर्ड ईयर के लिए प्रिंसिपल, एज ए प्रिंसिपल, है कि नहीं। तो ए टू आपका आ जाएगा P two plus I two, okay. और P two plus I two कितना होगा, देखिए पी टू आपका ये है तो इसमें इंटरेस्ट ऐड करेंगे तो 5600 प्लस 672, मतलब ये आ जाएगा two seven two one carry six, six thousand two hundred seventy two, इतना आपका आ गया amount at the end of two years. अब उसके बाद हम इसको पी, पी थ्री ले सकते हैं। पी थ्री क्या होगा, P three is the principal for the third year, तो P three is equal to A two, है ना, और ये इतना ही होगा, मतलब कि 6272। अब पी थ्री निकल गया तो यहाँ से हम आई थ्री निकाल सकते हैं। आई थ्री ठीक करेंगे क्या, प्रिंसिपल लेंगे, पी आर लेंगे ten twelve percent, P R T, T one ही है, अपान हंड्रेड, यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे और हंड्रेड से डिवाइड करेंगे, डेसिमल आएगा। तो यहाँ मल्टीप्लाई करने पर आ गया 75,264 अपान हंड्रेड, हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो डेसिमल आ जाएगा इस पॉइंट पर, मतलब आ जाएगा seven hundred fifty two point six four. तो ये जो इतना इंटरेस्ट आया थर्ड ईयर का। अब इसी इंटरेस्ट को यदि ऐड कर देंगे पी थ्री में तो अमाउंट हो जाएगा at the end of third year, और यही हमें निकालना है यहाँ पर। देखिए amount at the end of third year, तो amount at the end of third year will be, means A three will be principal in the third year means, means P three plus I three, I three is interest in the third year. तो हमारा आ जाएगा देखिए 6272 में ऐड कर देंगे seven thousand seven hundred fifty two point six four, इसको ऐड करेंगे देखिए डेसिमल सिक्स फोर तो रहेगा, और यहाँ से हो जाएगा four two nine ten zero one carry and ये हो जाएगा six one seven, means seven thousand twenty four point six four rupees. तो ये आपका अमाउंट होगा at the end of 3 years. This will be the answer for the third part. तो ऐसे करके कर लीजिएगा बिल्कुल आप, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8 मतलब 6 और 7 के एकदम एग्जैक्टली सेम है। यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, और कमेंट बॉक्स में जरूर कुछ ना कुछ लिखिए, इससे मेरा कुछ भलाई हो जाएगा। ओके, तो please do write something in the comment. Thank you so much for watching, bye.